मेरे चैनल पर मैं अपने सभी व्यूअर्स का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। मैं आपके लिए कर्व पार्ट फोर का एक Video लेके आया हूं। Video में मैंने कर्व उसकी विशेष जानकारियां और सूत्र के बारे में बताया है, जैसे Transition length को ज्ञात करना, Virtual Transition, Transition को ले करना, कर्व में Check rail और outer rail के वियर को कम करना, रनिंग कर्व के ऊपर तथा क्राइटेरिया फॉर Realignment के बारे में विस्तार से बताया है। मेरा Video अंत तक देखें। कर्व उसकी विशेष जानकारियां और कर्व से संबंधित सूत्र के ऊपर कर्व का पार्ट फोर Video लेके आया हूं। Video की इस स्लाइड में cant gradient, cant deficiency, cant या कैंट कमी के परिवर्तन की दर, maximum permissible speed, maximum sectional speed, Transition curve और Transition length को ज्ञात करने का तरीका तथा Grade Compensation को ज्ञात करने के तरीके को विस्तार से समझाया है। कर्व उसकी विशेष जानकारियां और कर्व से संबंधित सूत्र, curve special information and formulas related to curve. Curve उसकी विशेष जानकारियां और कर्व से संबंधित सूत्र। नंबर वन है कैंट ग्रेडियंट और कैंट डेफिशिएंसी। ये ग्रेडियंट की वो दर रेट है जिस पर कैंट और कैंट डेफिशिएंसी Transition की दी गई लंबाई में बढ़ती या घटती है। टीएल Transition length को 100 मीटर लिया है और सीए कर्व का कैंट 100 mm लिया है। इसको एक चित्र में हम आपको दिखा रहे हैं। ये टीएल 100 मीटर और सीए 100 mm है। अब इसका जो फार्मूला रखेंगे हम, cant gradient C G equal to हो गया one in TL divided by C A, तो ये हो जाएगा one in 100 into one thousand metre को कन्वर्ट किया एम एम में डिवाइडेड बाई 100, तो ये आता है वन इन 1000। यानी वन इन 1000 के ग्रेडियंट का मतलब है कि प्रत्येक 1000 एम एम की Transition की लंबाई में 1 एम एम की कैंट या कैंट डेफिशिएंसी में कमी या क्षति हो जाती है। नंबर वन, कैंट ग्रेडियंट ट्विस्ट का कारण बनता है। नंबर दो, कैंट ग्रेडियंट की वांछनीय desirable value one in seven twenty या 1.4 एम एम पर मीटर है। नंबर थ्री है कैंट की तीव्रतम value steepest value one in three sixty या 2.8 mm पर मीटर है। नोट, Transition कर्व पर दो लगातार स्टेशनों 10 मीटर के बीच 14 mm से अधिक कैंट में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। नंबर दो है कैंट या कैंट की कमी के परिवर्तन की दर, rate of change of cant और cant deficiency. R A C A हमने कैंट को दिखाया है, rate of change oblique R A C D इसको रेट ऑफ कैंट डेफिशिएंसी को डिनोट करता है। ये कैंट या कैंट डेफिशिएंसी की वो मात्रा अमाउंट है जो कर्व के Transition पर अधिकतम अनुमेय गति मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड से गुजरते समय प्रति सेकेंड बदलती है। फार्मूला है R A rate of change of cant is equal to C A into V M divided by three point six into L. यहाँ आर ए कैंट परिवर्तन की दर एम एम पर सेकेंड है, सी ए कैंट एम एम में है, एल Transition length मीटर में है, वी एम अधिकतम अनुमेय गति मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड के एम पी एच में है, 3.6 एम एम पर सेकेंड को के एम पी एच प्रति घंटे में बदली करने का फैक्टर है। यहाँ पर एक टेबल हम आपको दिखा रहे हैं। पहले कॉलम में है कैंट या कैंट कमी परिवर्तन की दर, दूसरे कॉलम में पहले वैल्यू थी, तीसरे कॉलम में अब I R P W M twenty twenty की करेक्शन स्लिप 10 के अनुसार वांछनीय डिजायरेबल वैल्यू 35 एम एम पर सेकेंड और अब वर्तमान में ये 50 एम एम पर सेकेंड हम लेंगे। अधिकतम मैक्सिमम वैल्यू 55 एम एम पर सेकेंड और वर्तमान में हम लेंगे 60 एम एम पर सेकेंड। एग्जाम्पल 50 एम एम प्रति सेकेंड की दर का मतलब होता है कि अधिकतम अनुमेय गति मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड पर यात्रा करते समय एक वाहन Transition के दौरान यात्रा ट्रैवल के प्रत्येक सेकंड में कैंट में परिवर्तन या 50 एम एम की कमी का अनुभव करेगा। नंबर तीन, अधिकतम अनुमेय गति कर्व पर maximum permissible speed on curve. ये वो उच्चतम गति है जो किसी कर्व पर कर्व की रेडियस, एक्चुअल कैंट, कैंट कमी, कैंट डेफिशिएंसी, कैंट अधिकता, कैंट एक्सेस तथा Transition की लंबाई को ध्यान में रखते हुए किसी कर्व पर अनुमत आब्लिक परमिट की जाती है। जब किसी कर्व पर अधिकतम अनुमेय गति उस सेक्शन की अधिकतम गति से कम हो तो स्थायी प्रतिबंध पीएसआर परमानेंट स्पीड रिस्ट्रिक्शन आवश्यक हो जाता है। इसका सूत्र है V is equal to zero point two seven under root C A plus C D into R.
आर कर्व की रेडियस मीटर में है, we speed के एम पी एच में है, सी ए एक्चुअल कैंट है एम एम में और सी डी अनुमेय कैंट डेफिशिएंसी एम एम में है। नंबर फोर, अधिकतम sectional speed, maximum sectional speed, ये वो गति होती है जो ट्रैक स्ट्रक्चर, ट्रैक सुविधाओं, लोकोमोटिव के प्रकार और किसी विशेष सेक्शन पर चलने वाले लोड के प्रकार को ध्यान में रखते हुए सीआरएस द्वारा अधिकृत की जाती है। नंबर फाइव है Transition curve. Transition curve एक आसान कर्व, ईजमेंट कर्व है। कर्वेचर की डिग्री सुनिश्चित करने के लिए सीधे ट्रैक और सर्कुलर ट्रैक के बीच प्रदान किया जाता है और कैंट आब्लिक सुपर एलिवेशन का लाभ इसकी पूरी लंबाई में समान होता है। ये टेंजेंट पॉइंट जीरो से शुरू होकर सर्कुलर कर्व के निर्दिष्ट मान तक होता है। ये हम आपको चित्र में दिखा रहे हैं। ये देखिए, ब्लू कलर से हमने दिखाया है Transition, ये जीरो है। टेंजेंट पॉइंट टी वन और टी टू को दिखाया है, ये ऊपर एंगल है। रेड कलर से सर्कुलर कर्व को हमने दिखाया हुआ है। नंबर छह, Transition लंबाई का सूत्र, formula for transition length. Transition curve के लिए इसको हम दो टेबल के रूप में दिखा रहे हैं। पहले Transition length का सूत्र था, अब I R P W M twenty twenty की करेक्शन स्लिप टेन के बाद के सूत्र। ए है कैंट के परिवर्तन की दर 35 mm per second, rate of change of cant R C A thirty five M M per second फार्मूले में रखेंगे। पहला R C A is equal to C A into V M three point six into L बराबर thirty five is equal to C A into V M divided by three point six into L is equal to हो जाएगा एल बराबर C A into V M thirty five into three point six, तो एल बराबर हो जाएगा C A into V M divided by one twenty six, L की वैल्यू आएगी zero point zero zero seven nine C A into V M, तो इसको राउंड ऑफ करके से एल वन हो जाएगा zero point zero zero eight C A into V M. इसी प्रकार से we can deficiency के परिवर्तन की दर R C D thirty five M M per second लेंगे। R C D is equal to जाएगा C D into V M divided by three six into L, thirty five value रखेंगे C D into V M divided by three point six into L, L is equal to हो जाएगा C D into V M thirty five into three point six, तो ये एल की वैल्यू आएगी C D into V M divided by one two six, L two का मान आएगा zero point zero zero eight C D into V M.
नंबर सी, वांछनीय desirable cant gradient one in seven twenty या 1.4 mm पर मीटर। थर्ड Transition length का फार्मूला होगा L three is equal to zero point seven two C A. सीमित जगह में transition length L is equal to zero point three six C A. उपरोक्त सूत्र अब नॉन Transition कर्व में लगेंगे। अब I R P W M twenty twenty की करेक्शन स्लिप टेन के बाद के सूत्र ए कैंट के परिवर्तन की दर 50 एम एम पर सेकेंड लेंगे तो R C A is equal to fifty M M per second formula रखेंगे। R C A is equal to C A into V M divided by three point six into L, value fifty is equal to C A into V M divided by three point six into L, L बराबर हो जाएगा C A into V M divided by fifty into three point six. Solve करने पे L is equal to C A into V M divided by one eighty, तो इसकी लेंथ का फार्मूला आएगा L is equal to zero point zero zero five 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 C A into V M से राउंड ऑफ करेंगे L one is equal to zero point zero zero five six C A into V M. अब बी फार्मूले से हम निकालेंगे कैंट डेफिशिएंसी के परिवर्तन की दर, तो आर सी डी को भी हम 50 एम एम पर सेकेंड लेंगे, फार्मूला होगा R C D C D into V M divided by three point six into L is equal to मान रखेंगे 50 is equal to C D into V M divided by three point six into L. L is equal to जाएगा C D into V M divided by fifty into three point six, L is equal to solve करने पे आएगा C D into V M divided by one eighty. तो इसका जो फार्मूला होगा एल टू का, L two is equal to zero point zero zero five six C D into V M. Transition length का फार्मूला सी से वांछनीय desirable cant gradient one in seven twenty या 1.4 एम एम पर मीटर, तो एल थ्री is equal to जाएगा zero point seven two C A. सीमित जगह में Transition length, जहां पर Transition length पूरी उपलब्ध नहीं होगी तो ये हम लगाएंगे L is equal to zero point three six C A. सूत्र में C A and C D millimetre में है, एल मीटर में है, स्पीड वी एम के एम पी एच में है और 3.6 मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर प्रति घंटे का फैक्टर है। नोट है, ऊपर Transition length के सूत्र ए और बी कैंट और कैंट डेफिशिएंसी 50 एम एम पर सेकेंड पर आधारित हैं और सी फार्मूला अधिकतम कैंट ग्रेडियंट 1 इन 720 या 1.4 एम एम पर मीटर पर आधारित है। जो Transition length अधिक आएगा उसे Transition length मानेंगे।
नंबर सेवन, ग्रेड क्षतिपूर्ति, Grade Compensation. कर्व के कारण अतिरिक्त प्रतिरोध को दूर करने के लिए वो मात्रा अमाउंट है जिसके द्वारा रूलिंग ग्रेडियंट को कर्व पर फ्लैटर किया जाता है, तो उसे कर्व पर ग्रेड क्षतिपूर्ति, Grade Compensation कहते हैं। Grade Compensation कर्व की शार्पनेस पर निर्भर करता है। अब इसको निकालने का सूत्र, Grade Compensation को ज्ञात करने का सूत्र बीजी ट्रैक में 70 डिवाइडेड बाई आर परसेंट में होगा। अब आर की वैल्यू हम उस फार्मूले से निकालेंगे, R is equal to 1750 divided by D. इसको वैल्यू को रखेंगे तो 70 इंटू डी 1750 परसेंट, तो इसका मान आएगा 0.04% डिग्री ऑफ कर्व। अब कंपनसेटेड ग्रेडियंट को हम निकालते हैं, बराबर होता है ruling gradient minus grade compensation सूत्र है। एग्जाम्पल क्वेश्चन है, बीजी ट्रैक पर 4 डिग्री कर्व के लिए कंपनसेटेड ग्रेडियंट को ज्ञात करें यदि सेक्शन का ruling gradient 1 in 250 है। सॉल्यूशन हल कर रहे हैं। नंबर 1 है ruling gradient 1 in 250, 1 divided by 250 into 100, तो इसकी वैल्यू आती है 0.4%। नंबर 2 है बीजी ट्रैक में Grade Compensation ऊपर के फार्मूले के हिसाब से 0.04% प्रति डिग्री कर्व, तो 4 डिग्री के लिए ये होगा equal to 0.04 into 4, 0.16%। अब कंपनसेटेड ग्रेडियंट बराबर होता है रूलिंग ग्रेडियंट 1 का मान रखेंगे माइनस Grade Compensation 2 का मान रखेंगे, तो ये हो जाएगा 0.4 माइनस 0.16 equal to 0.24%। 1 divided by 0.24 into 100, तो ये हल करने पे आएगा इक्वल टू 4.16.66 से आंसर होगा 1 इन 416 कंपनसेटेड ग्रेडियंट उस कर्व के लिए होगा। इसी तरह से आप भी Grade Compensation के सवाल को हल कर सकते हैं जो अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है, और इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी और उपयोगी है। कर्व उसकी विशेष जानकारियाँ और कर्व से संबंधित सूत्र। कर्व के पार्ट 4 Video की इस स्लाइड में Virtual Transition, Transition laying का तरीका, कर्व में check rail, curve gauge face के वियर को कम करना और कर्व की रनिंग किस तरह से अच्छी होगी इसके बारे में विस्तार से समझा रहा हूँ।
कर्व, उसकी विशेष जानकारियाँ और कर्व से संबंधित सूत्र। नंबर एट, काल्पनिक आब्लिक Virtual Transition. सीधे ट्रैक पर एक समान लीनियर वेग, लीनियर वेलोसिटी से चलती हुई एक रेलगाड़ी की जैसे ही पहली बोगी स्पर्श बिंदु टेंजेंट पॉइंट पर पहुँचती है, एंगुलर वेग एंगुलर वेलोसिटी में परिवर्तित होने लगती है। ये परिवर्तन तब तक जारी रहता है जब तक पीछे की बोगी स्पर्श बिंदु टेंजेंट पॉइंट तक नहीं पहुँच जाती है। जिस क्षण ट्रेन आब्लिक गाड़ी पूर्ण एंगुलर वेलोसिटी को प्राप्त कर लेती है, ट्रेन की गति में एक सीधी रेखा से एक कर्व तक परिवर्तन बोगी केंद्रों के बीच सबसे कम दूरी होती है और इसी दूरी को काल्पनिक आब्लिक Virtual Transition कहा जाता है। ये चित्र मैं आपको Virtual Transition को समझाने के लिए दिखा रहा हूँ। इसमें मैंने ग्रीन कलर से व्हीकल या वाहन को दिखाया है। वन और टू, वन पहली बोगी है, टू दूसरी बोगी है। अब फर्स्ट चित्र वन में आप देखेंगे वाहन सीधाई में है, दोनों इसकी बोगियाँ सीधाई में है। नंबर टू वाहन आंशिक रूप से सीधाई में है, मतलब एक बोगी इसकी स्ट्रेट में है और दूसरी सर्कुलर पोर्शन में एंट्री कर रही है। नंबर तीन वाहन कर्व में है, मतलब इसकी दोनों बोगियाँ जो हैं वो कर्व में हो गई हैं, जो एंगुलर वेलोसिटी को प्राप्त कर ली हैं। Virtual Transition की आवश्यकता तब होती है जब सीधे और सर्कुलर कर्व के बीच कोई Transition कुछ कारणों से प्रदान करना संभव नहीं होता है। Virtual Transition की लंबाई ब्रॉड गेज के लिए नंबर वन है। I R P W M twenty twenty के अनुसार 14.785 मीटर। नंबर टू है एस ओ डी के अनुसार 14.9 मीटर है। Virtual Transition या नॉन Transition कर्व के मामलों में अधिकतम कैंट 40 एम एम जो सर्कुलर कर्व में प्रदान किया जा सकता है। Cant gradient C G one in 14.785 Transition की वैल्यू को रखा है हमने, जो मीटर में है, मल्टीप्लाई बाई 1000 एम एम में कन्वर्ट किया है और 40 एम एम कैंट है, ये हो जाएगा 1 इन 369.62 से 1 इन 369। कैंट को Virtual Transition में आधा स्ट्रेट और आधा सर्कुलर कर्व में दिया जाता है। Number nine, Transition laying. Laying Transition. Transition curve को क्यूबिक पैराबोला के रूप में बिछाया ले किया जाता है और उसे समाहित एकोमोडेट करने के लिए मुख्य सर्कुलर आर्च को जितनी मात्रा में भीतर की ओर खिसकाया जाता है उसे शिफ्ट कहते हैं। ए है शिफ्ट ज्ञात करने का सूत्र S बराबर है L square divided by twenty four R. यहाँ पर S shift metre में है, L Transition लंबाई मीटर में है, आर रेडियस मीटर में है। नंबर बी, सीधी लाइन से Transition कर्व के किसी बिंदु तक सेंटीमीटर में ऑफसेट निकालने का सूत्र। सूत्र y equal to x cube divided by six R L. यहाँ पर y सीधी लाइन से ऑफसेट मीटर में, r radius metre में, x curve से प्रारंभ की दूरी मीटर में, L Transition length metre में। नंबर सी, उपरोक्त चित्र के अनुसार मूल सर्कुलर कर्व टी सी सीधी लाइन को टी बिंदु पर स्पर्श करती है। कर्व को ZY तक खिसकाया गया है और टी जेड खिसकाने की मात्रा यानी शिफ्ट है। Transition curve M N P shift को एन बिंदु पर द्विभाजित बाइसेक्ट करता है। नंबर टेन, कर्वों पर जोड़, joints on curve. Number one है, ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि कर्वों के शुरू में और कर्वों के अंत में फिश प्लेटेड जोड़ समानता गुनिया स्क्वायर में डाले जाएं। नंबर टू है, 400 मीटर से अधिक तीखे आब्लिक शार्प कर्वों पर जहां एल्बो किंक की संभावना रहती है, जोड़ों को आगे पीछे स्टैगर्ड रखना चाहिए। अब एक चित्र हमने दिखाया है, ये कर्व में ज्वाइंट जे से दिखाए हुए हैं, ये देखिए स्टैगर्ड ज्वाइंट इसको कहते हैं। नंबर 11, कर्वों पर check rail, check rail on curves. Sharp कर्वों पर Check rail को बांधने के कारण गाड़ी के रेल से उतरने ड्रिलमेंट का खतरा कम हो जाता है। ब्रॉड गेज में ए है शेड्यूल ऑफ डायमेंशन एसओडी के अनुसार 8 डिग्री या उससे अधिक शार्प कर्वों पर Check rail को कर्व की इनर वाली रेल के अंदर की तरफ उचित गैप के साथ बांधा जाएगा। बी है ऐसे स्थानों जहां पर Check rail को बांधना है का निर्णय मंडल इंजीनियर द्वारा रोलिंग स्टॉकों की परक्रम्यता, नेगोशिएबिलिटी और कर्व की ज्यामिति को ध्यान में रखकर लिया जाएगा। ये देखिए एक चित्र में हम आपको दिखा रहे हैं, ये कर्व की outer rail है, ये इनर रेल है और Check rail red colour से हमने बंधी हुई दिखाई है। Check rail का क्लियरेंस 44 mm मिनिमम होना चाहिए। इस चित्र में 8 डिग्री से अधिक के कर्व में Check rail को बंधे हुए दिखाया गया है। Check rail का मिनिमम क्लियरेंस 44 मिलीमीटर होता है।
नंबर ट्वेल्व, कर्व की बाहरी रेलों में wear wear on outer rail of curve. Number one है, कर्व की बाहरी रेलों की गेज फेस के वियर के प्रभाव को निम्न तरीकों से कम किया जा सकता है। ए है, कर्व की बाहरी रेलों की गेज फेस का लुब्रिकेशन आब्लिक गेज फेस में ग्रीस लगाकर। बी है, कर्व की ज्यामिति का सही रखरखाव और कर्व में कैंट सुपर एलिवेशन को सही रखकर। सी है, उपयुक्त चेक रेलों को लगाकर। डी है, शार्प कर्वों में आरडीएसओ की ड्राइंग के अनुसार स्लैक गेज के पीएससी स्लीपरों को लगाकर। Special slack gauge PSC sleepers for curve BG track में इसको एक टेबल के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं। इसमें पहला कॉलम है स्लीपर ड्राइंग नंबर, दूसरा है रनिंग रेल, तीसरा Check rail और चौथा है स्लैक गेज। इसको हमने plus two, plus four, plus six और प्लस एट एम एम को दिखाया हुआ है। PSC sleeper curve 22.5 ton, drawing number है R T four one seven zero से R T four one seven three, running rail sixty K G की, Check rail fifty two K G की, वन सिक्स सेवन फाइव में लगेंगे R T four one seven zero, one six double seven में लगेंगे R T four one seven one, one six seven nine में लगेंगे R T four one seven two और वन सिक्स एट वन में लगेंगे R T four one seven three. इसी प्रकार से दूसरी ड्राइंग हम दिखा रहे हैं 22.5 टन के लिए R T four one eight three से R T four one eight six, sixty K G की रनिंग रेल होगी और सिक्सटी के जी की ही Check rail होगी। स्लीपर लगेगा R T four one eight three, R T four one eight four, R T four one eight five, R T four one eight six. अब हम wider P S C sleeper twenty five axle ton के लिए दिखा रहे हैं R T eight nine seven nine से R T eight nine eight two, sixty K G की इसमें रनिंग रेल होगी और फिफ्टी टू के जी की Check rail होगी। R T eight nine seven nine, R T eight nine eight zero, R T eight nine eight one, R T eight nine eight two. Wider P S C sleeper twenty five axle ton दूसरी ड्राइंग है R T eight six two one से R T eight six two four, sixty K G की रनिंग रेल होगी और Check rail भी सिक्सटी के जी की होगी। R T eight six two one, R T eight six double two, R T eight six two three और R T eight six two four के स्लीपर इसमें लगाए जाएंगे। ब्रॉड गेज में लगने वाले सभी पीएससी स्लीपर गेज 1673 के हिसाब से डिजाइन किए गए हैं और इस टेबल में Check rail में लगने वाले sleeper plus two M M slack gauge, four M M slack gauge, six M M slack gauge और एट एम एम स्लैक गेज के लिए बनाए गए हैं, जिसमें ब्रॉड गेज में Check rail को रनिंग रेल के साथ बांधा जाता है।
Roman number two, curve radius 875 metre 2 degree या अधिक के कर्वों पर ऑटोमेटिक रेल लुब्रिकेटरों को लगाना चाहिए ताकि रेल के gauge face के वियर को कम किया जा सके। नंबर थ्री है, ऐसे मार्गों पर जहां आरजीएम रेल ग्राइंडिंग मशीन चलती है उस ट्रैक पर कर्व रेडियस 1400 मीटर 1.25 डिग्री या अधिक होने पर gauge face की ग्रीसिंग के लिए ऑटोमेटिक रेल लुब्रिकेटरों को लगाना चाहिए। नंबर फोर है रेल लुब्रिकेटरों को लगाने का स्थान ए डबल लाइन में जहां पर Transition कर्व प्रारंभ होता है वहां पर रेल लुब्रिकेटरों को लगाना चाहिए, वहीं से व्हील की फ्लैंजिंग प्रारंभ होती है। बी है सिंगल लाइन में रेल लुब्रिकेटरों को अधिक ट्रैफिक की दिशा में लगाना चाहिए। सी है लुब्रिकेटरों को स्विच क्रॉसिंग या ऐसे स्थानों पर नहीं लगाना चाहिए जहां एल डब्ल्यू आर में अलगाव हो सकता है। इस चित्र में रेल में लगे हुए ऑटोमेटिक रेल लुब्रिकेटर और उसके ग्रीस टैंक को दिखाया गया है। नंबर थर्टीन, कर्वों पर running, running on curves. Roman one है कर्वों पर स्मूथ और संतोषजनक रनिंग के लिए ए है कर्वेचर और कैंट आब्लिक ऐसी सुपर एलिवेशन में आकस्मिक परिवर्तन नहीं होना चाहिए। बी है प्रत्येक बिंदु पर कैंट सुपर एलिवेशन कर्वेचर के अनुरूप होना चाहिए। नंबर टू है शेड्यूल ऑफ डायमेंशन के अनुरूप JE SSE एडीएन को कर्व के निरीक्षण के दौरान वर्साइन कैंट गेज की जांच करनी चाहिए और तब भी जांच करनी चाहिए जब टीआरसी के परिणाम खराब आए या इंजन निरीक्षण के दौरान रनिंग खराब मिले। नंबर थ्री है कर्व के रीअलाइनमेंट का निर्णय SSE एडीएन लेंगे और नीचे दिए बरसाइन के स्टेशन से स्टेशन के अंतर पर रीअलाइनमेंट होगा। कर्व के रीअलाइनमेंट का मापदंड, Realignment क्राइटेरिया फॉर कर्व, एक टेबल में हम आपको दिखा रहे हैं। सीरियल नंबर, कर्व की स्पीड, स्टेशन से स्टेशन बरसाइन का अंतर। नंबर वन है 160 kmph and up to 110 kmph, 10 mm का डिफरेंस। फॉर स्पीड 110 kmph 15 mm का डिफरेंस या सर्कुलर भाग में औसत बरसाइन का 20 परसेंट जो अधिक हो। नंबर टू, बिलो 110 स्पीड अप टू 50 kmph 20 mm या सर्कुलर भाग में औसत बरसाइन का 20 परसेंट जो अधिक हो। नंबर थ्री है बिलो 50 kmph 40 mm या सर्कुलर भाग में औसत बरसाइन का 20 परसेंट जो अधिक हो। यदि 20 परसेंट से अधिक स्टेशनों में निर्धारित सीमा से अधिक बरसाइन अंतर है तो कर्व का एक माह में रीअलाइनमेंट होगा। मतलब ये हुआ, यदि डिफरेंस हमारा स्टेशन टू स्टेशन कर्व में 20 परसेंट से अधिक ऐसे स्टेशन मिलेंगे, तब हम उसका रीअलाइनमेंट प्रपोज करेंगे। इस स्लाइड का आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी और लाभकारी है।
मेरे Video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे Video को लाइक करें, अधिक से अधिक संख्या में शेयर करें। यदि अच्छा लगे तो YouTube पे जाकर कमेंट्स करें। मेरे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले Video का इंतजार करें। धन्यवाद।